गवर्नमेंट के द्वारा अपने बैंक खाते में जो भी पेमेंट रिसीव होता है, चाहे वह किसी भी सरकारी योजना का पैसा हो या फिर पेंशन का या किसी भी स्कॉलरशिप का पैसा हो, उस पैसे को अगर आप जानना चाहते हैं कि अपने बैंक खाते में रिसीव हुआ या नहीं, तो आप हमारे वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिए। हम आज आपको यही प्रोसेस बताने वाले हैं साथियों, जिससे कि आपको बैंकों के चक्कर लगाने नहीं पड़ेंगे और आप अपने मोबाइल फोन से ही अपने बैंक खाते का स्टेटमेंट देख सकते हैं। साथियों, मैं आपको ये पूरा तरीका Pfms portal से ही ये बैलेंस चेक करके बताऊंगा, लेकिन थोड़ा सा इसमें बदलाव कर दिया है जो पहले वाले तरीके से बहुत ही इजी है। चलते हैं साथियों, शुरुआत करते हैं। अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बगल में लगी बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि आपको अगला वीडियो सबसे पहले मिले। सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और यहाँ से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे जिसका नाम है उमंग। ये भारत सरकार के एक सरकारी एप्लीकेशन है जिस पर आपको 21,500 से अधिक सेवाएं और योजनाएं देखने को मिल जाती हैं, क्योंकि सरकार इसी एप्लीकेशन पर सभी सर्विसेज को जोड़ने का काम कर रही है और Pfms portal भी इसी साइट पर बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहे हैं। अगर आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं करना चाहते तो आप गूगल में उमंग लिखकर सर्च करें, आप इसकी ऑफिशियल साइट पर चले जाएंगे। मैंने इसको पहले से ही डाउनलोड कर रखा है, इसलिए यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है। पहले आप इसको डाउनलोड करें, उसके बाद में यहाँ से ओपन करें। अब यहाँ पर हमें अपनी लैंग्वेज इसमें सेलेक्ट करनी है। आप जिस भी भाषा में इसको यूज करना चाहते हैं उस भाषा का यहाँ पर चयन करें। मैं फ़िलहाल इसको इंग्लिश में यूज कर रहा हूँ। यहाँ पर एक I agree वाला बटन है, इस पर टिक करेंगे, उसके बाद में नेक्स्ट करेंगे। क्लिक करते हैं हमारे सामने इस एप्लीकेशन का फ्रंट पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर हमें दो ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, रजिस्टर और लॉगिन का। अगर आप इस एप्लीकेशन पर पहली बार आए हो तो पहले आपको इस पर रजिस्टर होना पड़ेगा। तो मैं रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में अगली डिटेल इस प्रकार से ओपन होगी। यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर इस पर टाइप करने हैं। उसके बाद में I agree वाला एक डिब्बा है, इसमें अपने टिक कर देना है। टिक करने के बाद में रजिस्टर वाला बटन है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो अपने मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को इसमें फिल करना है। इतना करने के बाद में आप इस एप्लीकेशन पर सफलतापूर्वक रजिस्टर हो जाएंगे। मैं इस एप्लीकेशन पर पहले से रजिस्टर हूं तो मैं इसको डायरेक्ट लॉगिन करूंगा। अब मैं इस पर लॉगिन होता हूं तो लॉगिन पे क्लिक करूंगा। क्लिक करते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर डालूंगा। अब मैं इस पर लॉगिन हो चुका हूं। अगर आपके समझ में नहीं आया हो तो मैंने इस एप्लीकेशन का एक प्रॉपर वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप उसको देख सकते हैं साथियों। उसके बाद में इस एप्लीकेशन का फ्रंट पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर हमें कोविन का एक पॉपअप देखने को मिलेगा, इसको यहाँ से क्रॉस करके हटा देंगे। हटाने के बाद में ये इस तरीके से ये पेज दिखेगा। अब यहाँ पर थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हैं। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पर एक टोटल सर्विसेज का एक ऑप्शन दिख रहा होगा। अब इस एप्लीकेशन पे आप ये देख सकते हैं कि 21,500 अड़सठ सेवाएं और योजनाएं इस एप्लीकेशन पर अभी अवेलेबल हैं, जिसका लाभ आप फ्री में ले सकते हैं साथियों। अब यहाँ पर आप जिस भी योजना का लाभ लेना चाहते हैं, जिस भी सर्विसेज के बारे में जानना चाहते हैं, यहाँ से जान सकते हैं। यहाँ पर ऑल सर्विसेज का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप जितनी भी सर्विसेज होगी वो सभी सर्विसेज यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आपको यहाँ पर ढूंढने से कोई भी सर्विसेज नहीं मिलती तो आप यहाँ पर एक सर्च बार का एक ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से सर्च कर सकते हैं। जैसे कि आज हम Pfms portal को सर्च करेंगे तो मैं इसमें टाइप करता हूँ Pfms, इतना लिखकर सर्च करेंगे तो यहाँ पर Pfms वाला पोर्टल आ जाएगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। ये पोर्टल फिलहाल में गूगल पर सही से वर्क नहीं कर रहा, जबकि इस एप्लीकेशन पर ये सही से वर्क कर रहा है। मैं आपको लाइव पर वर्क करके बताता हूँ। यहाँ पर आपको पहला ही ऑप्शन देखने को मिल जाता है नो your payment status, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में विजिट सर्विस वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करें। करने के बाद में यहाँ पर अपनी डिटेल इसमें फिल करनी है। यहाँ से आप अपने बैंक में जो भी गवर्नमेंट के द्वारा पैसा रिसीव होता है वो सभी पैसा यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पर अपने अकाउंट नंबर इसमें टाइप करेंगे। मैंने इसमें अकाउंट नंबर टाइप कर दिया। उसके बाद में बैंक का नाम यहाँ पर टाइप करेंगे, आप कौन से बैंक से हैं। बैंक पे क्लिक करते हैं यहाँ पर नीचे बैंक की लिस्ट नीचे आ जाती है। यहाँ पर आप थोड़ा बहुत बैंक का नाम टाइप करेंगे तो नीचे बैंक का नाम आ जाएगा। वहाँ इसी लिस्ट में से आपको बैंक का नाम सेलेक्ट करना है। अब मैंने यहाँ पर टाइप किया आर्याव, इतना लिखा तो यहाँ पर नीचे आर्यावत बैंक आ जाता है, इसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। करने के बाद में नीचे मोबाइल नंबर, आपके जिस भी मोबाइल नंबर से आप रजिस्टर हुए हैं वो मोबाइल नंबर नीचे ऑटोमेटिकली आ जाते हैं। यहाँ पर आप कोई से भी मोबाइल नंबर लगा सकते हैं, ज़रूर नहीं है कि आपके अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है वही लगाए। वहाँ पर अगला ऑप्शन है सबमिट का, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारे सामने डिटेल इस प्रकार से ओपन होगी। अब यहाँ पर हमारे अकाउंट में जितना भी गवर्नमेंट की तरफ से पैसा आया होगा वो सभी पेमेंट यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर हमें क्वेश्चन मार्क का वाला एक ऑप्शन दिख रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही फिर से एक ऑप्शन दिख रहा है सोशल पर, इस पर क्लिक करेंगे। करने के बाद में अपने अकाउंट नंबर में जितना भी पैसा रिसीव हुआ होगा वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसी के साथ में यहाँ पर और भी डिटेल हमें देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर उसकी बैंक का नाम मिलेगा। उसके बाद में यहाँ पर अपने अकाउंट नंबर के पीछे के चार डिजिट नंबर देखने को मिलेगा, उसका नाम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और उसके अकाउंट में कितना पैसा रिसीव हुआ ये भी यहाँ पर आप यहाँ से देख सकते हैं। इनके अकाउंट में स्कॉलरशिप के इकतालीस हज़ार रुपये रिसीव हुए हैं साथियों। आपके अकाउंट में जिस भी योजना का पैसा रिसीव होगा यहाँ पर शो होगा। अब मैंने आपको पेमेंट चेक करके बता दिया, लेकिन आपको अब यहाँ से जो भी समस्या का सामना करना पड़ेगा वह भी मैं आपको बता देता हूँ। अपने बैंक अकाउंट में गवर्नमेंट की तरफ से आपका पैसा डाला भी होगा, लेकिन यहाँ से शो नहीं हो रहा होगा, डाटा नॉट फाउंड का ऐसा ऑप्शन आ रहा है। तो मैं आपको बता दूं साथियों, गवर्नमेंट अपने बैंक खाते में जितना भी पैसा रिसीव करती हैं वो दो तरीके से रिसीव करती हैं। पहला तरीका तो है आधार कार्ड बेस से, दूसरा तरीका है अकाउंट नंबर से। अगर आपके अकाउंट नंबर से पैसा रिसीव हुआ है अपने खाते में तो यहाँ से आप वो चेक नहीं कर सकते। डायरेक्ट बेनिफिट के तहत अगर आपके खाते में पैसा रिसीव हुआ है आधार नंबरों से तो आप उस पैसे को यहाँ से चेक कर सकते हैं। मेरे पास में कई भाइयों का कमेंट आते हैं कि हमारे खाते में पैसा आया है लेकिन यहाँ से हम चेक ही नहीं कर पा रहे। तो यही रीज़न है मेरे भाइयों, क्योंकि गवर्नमेंट दो तरीके से पैसा रिसीव करती है। या तो अपनी बैंक में अपना आधार कार्ड लिंक नहीं है, अगर आधार कार्ड लिंक नहीं होगा तो आपका पैसा आधार कार्ड से वो डालने की कोशिश करती हैं गवर्नमेंट, तो वो आपके खाते में नहीं पहुंच पाता है, इसलिए वो अपने अकाउंट नंबर से अपने खाते में रिसीव करती हैं। तो अगर आपका जो भी पेमेंट होगा वो आधार कार्ड के बेस के थ्रू आया होगा तो वही पेमेंट आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। सो गाइज, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आपके दिमाग में फिर भी कोई कंफ्यूजन रह जाता है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही यार, आप वीडियो को लाइक नहीं करते, एक लाइक से हमें मोटिवेट मिलता है, पैसा नहीं, लाइक ज़रूर किया करो यार।